Hello friends, welcome to YouTube channel. तो आज हम लोग इस वीडियो में कैंसर से संबंधित जितने भी प्रश्न हैं वो हम लोग इस वीडियो में करेंगे। तो चलिए बिना देर के हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जितने भी कैंसर से संबंधित प्रश्न हैं वो इस वीडियो में कवर हो जाएंगे। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, कार्सिनोमा नामक कैंसर की सबसे पहले किस अंग को प्रभावित करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा त्वचा। यह है जो कि कार्सिनोमा नामक कैंसर है जो कि सबसे पहले त्वचा या फिर ऊतक को ये प्रभावित करता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा त्वचा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शरीर में वह कौन सी बीमारी होती है जिसमें कोशिकाएं असमान रूप से बढ़ने लगती है? तो देखिए जब कैंसर हो जाता है तो इसमें ऊतक है जो कि असमान रूप से बढ़ने लगता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कैंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व कैंसर दिवस है जो कि चार फरवरी को मनाया जाता है। चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। यहाँ पे ऑप्शन है जो कि सब गलत टाइप हो गया है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा चार फरवरी। विश्व कैंसर दिवस चार फरवरी को हमेशा मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहला कैंसर दिवस किस सन में मनाया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सन उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में पहला कैंसर दिवस है जो कि मनाया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला कैंसर दिवस के देश में किस देश में मनाया गया था? तो यह जो कि पहला कैंसर दिवस है जो कि जिनेवा के स्विट्जरलैंड में मनाया गया था। कहाँ में? तो स्विट्जरलैंड में जिनेवा में ये मनाया गया था सबसे पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कैंसर शब्द की उत्पत्ति का श्रेय किस वैज्ञानिक को जाता है? तो ये हिपोक्रेट्स को कैंसर शब्द की उत्पत्ति का श्रेय जाता है। ठीक है, अब देखिए आइजक न्यूटन है जो कि फिजिक्स के पिता भी कहे जाते हैं। ठीक है, तो कैंसर शब्द की उत्पत्ति का श्रेय हिपोक्रेट्स को जाता है, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कैंसर की खोज कब हुआ था? तो इसकी खोज है जो कि 460 ईसा बरस पूर्व हुआ था। कैंसर की खोज 460 ईसा पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कौन सा कैंसर पुरुषों की नहीं होती है? तो ब्रेस्ट कैंसर है जो जो कि सिर्फ महिलाओं में होता है, यह पुरुषों में नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option D breast cancer. Next question देखिएगा, कैंसर में शरीर का कौन सा भाग प्रभावित होता है? तो ये शरीर में देखिएगा कोशिका है जो कि असमान रूप से बढ़ने लगता है, तो कौन सा भाग प्रभावित हो जाएगा? तो कोशिका जो कि इसमें से असमान रूप से बढ़ने लग जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पूरी दुनिया में कैंसर लगभग कितने प्रकार के होते हैं? तो ये लगभग है जो कि 200 प्रकार के होते हैं। पूरी दुनिया में कैंसर लगभग कितने प्रकार के होते हैं? तो ये 200 प्रकार के होते हैं, लेकिन मुख्य रूप से आठ से कितना आठ से दस प्रकार के कैंसर पाए जाते हैं, लेकिन पूरी दुनिया में 200 कैंसर उपलब्ध हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कैंसर सेल के गुच्छा को क्या कहा जाता है? तो कैंसर सेल के गुच्छा को, बहुत सारी कैंसर की कोशिकाओं को ढेर को हम लोग क्या कहते हैं, यानी जो गुच्छा बन जाता है, ढेर सारा कैंसर को गुच्छा बन जाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग ट्यूमर कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ट्यूमर कहते हैं उसको। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, खून के जरिए बाकी हिस्सों में फैलने वाले कैंसर को क्या कहा जाता है? तो देखिए जो खून के जरिए फैलता है उस कैंसर को हम लोग क्या कहते हैं, तो उसे हम लोग ल्यूकेमिया कहते हैं। ठीक है, ल्यूकेमिया वह कैंसर है जो कि शरीर के बाकी हिस्सों में किसके जरिए फैलता है, तो ये खून के जरिए बाकी हिस्सों में फैलता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तो शरीर में कैंसर की कोई गांठ बन जाती है और उस गांठ के द्वारा शरीर के दूसरे हिस्सों में कैंसर फैलता है, तो इसको क्या कहा जाता है, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, तो इसे हम लोग मेटास्टैटिस कहते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा मेटास्टैटिस। जब देखिए कोई गांठ बन गया और उस गांठ के द्वारा शरीर के दूसरे हिस्से में फैल गया तो उसे हम लोग मेटास्टैटिस कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शरीर के जिस हिस्से में सबसे पहले गांठ पाया जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो जिस शरीर के जिस हिस्से में सबसे पहले गांठ पाया जाता है उसे हम लोग प्राइमरी ट्यूमर कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा प्राइमरी ट्यूमर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, धूम्रपान करने से कौन सा कैंसर होता है? तो ये आप लोग भी जानते होंगे कि धूम्रपान करने से हमारा फेफड़ा है जो कि खराब हो जाता है, तो इससे कौन सा कैंसर हो जाएगा, फेफड़ा का कैंसर, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा फेफड़ा कैंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ओजोन क्षरण के कारण कौन से कैंसर होता है? तो देखिए जो ओजोन क्षरण होता है उससे कौन सा कैंसर होता है, तो उससे है जो कि स्किन कैंसर होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होता है स्किन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कैंसर के इलाज में कौन सी विधि अपनाते हैं? देखिए कैंसर के इलाज में कीमोथेरेपी भी अपनाते हैं, सर्जरी भी इसमें किया जाता है, उसके बाद टारगेट थेरेपी भी करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सभी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में कौन सी विधि है जो कि कैंसर के इलाज में शामिल नहीं है? तो देखिए सीटी स्कैन है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा सीटी स्कैन है जो कि कैंसर के इलाज में शामिल नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सर्जरी किया जाता है कैंसर में, रेडिएशन थेरेपी भी किया जाता है, स्टेम सेल ट्रांसप्लांट भी किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सीटी स्कैन है जो कि आमतौर पर बहुत से कुछ बीमारी हो गया, फिर दिमाग के लिए कुछ उसमें खराबी हो या उसमें कुछ प्रॉब्लम हो तो उसके लिए सीटी स्कैन पूरे शरीर को किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में कौन सी विधि है जिसके द्वारा कैंसर के पता किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सीटी स्कैन। देखिए सीटी स्कैन से भी कैंसर का पता किया जाता है, एमआरआई के द्वारा भी पता भी किया जाता है। ठीक है, उसके बाद बायोप्सी द्वारा भी पता किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी तीनों में से तीनों का उपयोग है जो कि कैंसर को पता किया जाता है, इसे कैंसर को पता किया जाता है कि कैंसर है कि नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, उस कैंसर का नाम बताएं जो त्वचा से शुरू होता है और अन्य अंगों को भी प्रभावित करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्सिनोमा।
कार्सिनोमा है जो कि त्वचा से शुरू होकर सभी अंग को लास्ट में जाकर प्रभावित कर देता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्सिनोमा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो नाम बताइए जिसमें विश्व में सबसे अधिक पुरुषों की मृत्यु होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फेफड़ों का कैंसर। सबसे ज़्यादा अगर कैंसर होता है पुरुषों में तो वह होता है फेफड़ों में। ठीक है, फेफड़ों का कैंसर होता है। और क्यों होता है? क्योंकि ज़्यादातर पुरुष ही हैं जो कि धूम्रपान करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मेटास्टेटिस कैंसर किसे कहते हैं? तो मेटास्टेटिस कैंसर वह कैंसर है जो शरीर के अन्य भागों को फैलने में सक्षम होता है। तो एक भाग से दूसरे भाग में यह फैल जाता है। ऑप्शन नंबर इसका सी सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ब्लड कैंसर का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो देखिए इसका वैज्ञानिक नाम है जो कि ल्यूकेमिया है। ब्लड कैंसर को हम लोग ल्यूकेमिया भी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कैंसर का जनक किस वैज्ञानिक को कहा माना जाता है? तो देखिए कैंसर का जनक है जो कि हिपोक्रेट्स को माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा हिपोक्रेट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बेंजीन का संबंध निम्न में से किससे है? तो देखिए बेंजीन है जो कि निम्न में से इनमें से किससे संबंध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए बेंजीन है जो कि ब्लड कैंसर से संबंधित है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्लड कैंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, एंडोमेट्रियल कैंसर और सार्कोमा कैंसर शरीर के किस हिस्से में होता है? तो यह है जो कि एंडोमेट्रियल और आप लोग ध्यान रखिएगा सार्कोमा, ये दोनों है जो कि गर्भाशय से संबंधित है, ये दोनों है जो कि कैंसर गर्भाशय में होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा गर्भाशय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कैंसर के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ये क्वेश्चन पूछता है और ये इंपॉर्टेंट है, आप लोग जरूर याद रखिएगा। तो देखिए कैंसर के अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं? तो ऑन्कोलॉजी कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑन्कोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, द साइलेंट किलर के रूप में किस कैंसर को जाना जाता है? तो द साइलेंट किलर के रूप में हम लोग किस कैंसर को जानते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा साइलेंट किलर के रूप में हम लोग लीवर कैंसर को जानते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा लीवर कैंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अवस्था चार कैंसर का मतलब क्या होता है? तो अवस्था चार कैंसर का इसका मतलब क्या होता है? कैंसर शरीर के अन्य हिस्सों में फैल गया है, यानी पूरे शरीर में फैल गया है। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, कैंसर अन्य शरीर के हिस्सों में फैल गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ल्यूकेमिया किससे संबंधित है? तो यह भी हम लोग ही पढ़े हैं, ल्यूकेमिया जो कि ब्लड कैंसर को दूसरा नाम है, और यह किससे संबंधित है? तो यह डब्ल्यू बी सी एस से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा डब्ल्यू बी सी एस से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विकिरण थेरेपी का प्रयोग कितने साल के ऊपर के लोगों को दिया जाता है? तो देखिए विकिरण थेरेपी है जो कि ये तीन साल के ऊपर के लोगों को दिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन साल।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रेडिएशन थेरेपी कितने प्रकार की होती है? तो रेडिएशन थेरेपी है जो कि कितने प्रकार की होती है? ये दो प्रकार की होती है। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा दो प्रकार की। कौन कौन थेरेपी होती है रेडिएशन? दो प्रकार के। एक हम लोग जिसे कहते हैं एक्सटर्नल बीम कहते हैं, एक को हम लोग एक्सटर्नल बीम कहते हैं और दूसरा को हम लोग इंटरनल बीम कहते हैं, दूसरा को हम लोग इंटरनल बीम कहते हैं। तो ये दो प्रकार की होती है रेडिएशन थेरेपी, जिसे हम लोग एक्सटर्नल बीम और इंटरनल बीम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शरीर में कोशिकाओं का असमान वृद्धि को किस रूप में जाना जाता है? तो देखिए, जब शरीर में असमान रूप से लगातार कोशिका की वृद्धि हो तो उसे हम लोग किस रूप में जानते हैं? तो उसे हम लोग किस रूप में जानते हैं? कैंसर के रूप में जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए, इसे मैलिग्नेंसी भी कहते हैं, मैलिग्नेंसी भी इसे कहते हैं, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा सी दोनों। इसे कैंसर के रूप में भी जानते हैं और मैलिग्नेंसी के रूप में भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शरीर में संयोजी ऊतकों में होने वाले कैंसर को नाम का बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सारकोमा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सारकोमा। सारकोमा जो कि संयोजी ऊतकों का कैंसर कहा जाता है और जिसमें ब्लड से कैंसर हो उसे हम लोग क्या कहते हैं? ल्यूकेमिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऑस्टियोसार्कोमा जो हड्डी से शुरू होकर फेफड़ों में फैल जाता है, इसको क्या कहा जाता है? तो इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे हम लोग कहते हैं मेटास्टैटिस, मेटास्टैटिस या फिर ऑस्टियोसार्कोमा कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो हड्डी से शुरू होकर फेफड़ों में जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? मेटास्टैटिस या फिर ऑस्टियोसार्कोमा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिएगा, राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस है जो कि हमेशा सात नवंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा सात नवंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व कैंसर दिवस 2022 का थीम क्या था? तो इसका थीम क्या था दो हज़ार सैंतीस दो हज़ार बाईस में? और ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा केयर गैप के बंद करो। क्या हो जाएगा? केयर गैप को बंद करो। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा केयर गैप को बंद करो। देखिए, थीम से प्रश्न पूछे जाते हैं तो आप लोग जरूर याद रखिएगा कि 2022 का थीम क्या था, तो केयर गैप को बंद करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कैंसर के खिलाफ पहला विश्व शिखर सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सन 2000 ईस्वी में कैंसर के खिलाफ पहला विश्व शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था। तो कब? तो सन 2000 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कैंसर के खिलाफ पहला विश्व शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पेरिस के में किया गया था। ठीक है, तो पहला विश्व शिखर सम्मेलन कहाँ किया गया था? तो फ्रांस के पेरिस में। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएंगे। तो ये थे जितने भी कैंसर से संबंधित प्रश्न थे। उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद है और पसंद है उसे लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप लोग को रेगुलर अपडेट्स मिलता रहे। धन्यवाद।